दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम की श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जीत को देखकर खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ भारतीय टीम की टी ट्वेंटी सीरीज में जीत के बाद दुनिया भर के दिग्गजों ने दिया सूर्यकुमार यादव और रिंकू सिंह पर बड़ा बयान, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे दंग। जी हां दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच खेली गई टी ट्वेंटी सीरीज में भारतीय टीम को जीत मिल गई है, जिसके बाद दुनिया भर के दिग्गजों का बयान सामने आया है। इस बीच केविन पीटरसन, रिकी पॉन्टिंग से लेकर सुनील गावस्कर, शोएब अख्तर ने एक ऐसा बयान जारी किया है जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार इस सीरीज में जीत के बाद दुनिया भर के दिग्गजों ने क्या कहा ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है हार्दिक पांड्या, शुभमन गिल में से कौन है सबसे खतरनाक बल्लेबाज? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और श्रीलंका के बीच टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है, जहां पर पहले दो मैच में तो भारतीय टीम को बेहतर तरीके से जीत मिल रही थी, लेकिन तीसरा मैच जब यहां पर खेला गया तो भारतीय टीम ने टॉस हारकर आज पहले बल्लेबाजी करते हुए मात्र एक सौ सैंतीस रन नौ विकेट के नुकसान पर बीस ओवर में बना पाई। हालांकि इसका पीछा करने के लिए मैदान पर आई श्रीलंका की टीम ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन करने के साथ भारतीय टीम को इस मैच में बुरी तरह से हरा दिया। हालांकि भारतीय टीम इस सीरीज को अपने नाम कर चुकी है। ऐसे में भारतीय टीम की इस टी ट्वेंटी सीरीज में जीत के बाद दुनिया भर के तमाम दिग्गजों ने हैरान कर देने वाला बयान जारी किया है, जिसमें रमीज राजा ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ अंतिम मैच में शानदार तरीके से जीत मिल गई है, जिसमें भारतीय टीम को जीत मिलने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से सूर्यकुमार यादव और रिंकू सिंह ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी की है। इस मैच के अंदर भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने तो बेहतर प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन गेंदबाज ने शानदार प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित किया है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है, भारतीय टीम की तरफ से दोनों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाया है। दोनों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए बता दिया है कि भारतीय टीम के बल्लेबाज भी गेंदबाजी कर सकते हैं। जिसमें रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जीत मिल चुकी है। भारतीय टीम की तरफ से सीरीज के अंदर सभी खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया है। आज के दिन भारतीय टीम की तरफ से खिलाड़ियों का मिला जुला प्रदर्शन रहा है, जिसके चलते उनको काफी ज्यादा नुकसान हुआ। हालांकि भारतीय टीम सीरीज को तो अपने नाम कर चुकी है, लेकिन भारतीय टीम की तरफ से कुछ खिलाड़ियों ने इस सीरीज में सभी को काफी ज्यादा निराश किया है। इन खिलाड़ियों में संजू सैमसन का नाम सबसे आगे है। उन्होंने काफी ज्यादा खराब बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम को नुकसान पहुंचाया है। ऐसे में मुझे लगता है कि संजू सैमसन को पूरी तरीके से भारतीय टीम से बाहर कर ही देना चाहिए। तो वहीं केविन पीटरसन ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जीत मिल चुकी है। भारतीय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों को बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला था, जिसके चलते भारतीय टीम टी ट्वेंटी सीरीज में चैंपियन बन चुकी है। हालांकि इस सीरीज के अंदर भारतीय टीम की तरफ से कुछ ऐसे खिलाड़ी भी रहे थे जिन्होंने सभी को बेहद निराश किया, लेकिन भारतीय टीम टी ट्वेंटी सीरीज जीत गई है। ऐसे में उसे उस पर किसी का भी ध्यान नहीं जाएगा। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम अगर इसी तरीके से आगे भी बेहतर प्रदर्शन कर सीरीज को अपने नाम करती रही तो मुझे लगता है कि दो हज़ार छब्बीस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी भारतीय टीम के पक्ष में हो सकता है।
क्योंकि उनके पास बेहतर खिलाड़ी मौजूद हैं। तो वहीं सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम से श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जीत मिल चुकी है। भारतीय टीम की तरफ से इस सीरीज के अंदर सभी खिलाड़ियों ने कुछ ऐसा प्रदर्शन कर दिया है जिसको याद रखा जाएगा। हालांकि टी ट्वेंटी सीरीज के बाद में वनडे सीरीज भी रहने वाली है और इस वनडे सीरीज के लिए दोनों टीमें तैयारी कर रही हैं, लेकिन मुझे लगता है कि भारतीय टीम इस टी ट्वेंटी सीरीज को जीत गई है और अब वो वनडे सीरीज को भी अपने नाम कर सकती है। इतने नहीं, उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं और मुझे लगता है कि अब भारतीय टीम को श्रीलंका के खिलाफ जिस तरीके से यहां पर जीत मिली है, इस तरह से वनडे में भी जीत मिलेगी। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है, भारतीय टीम को टी ट्वेंटी सीरीज में जीत मिल चुकी है। सीरीज के अंदर तो भारतीय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया है, जहां पर भारतीय टीम की तरफ से इस सीरीज के अंदर शुभमन गिल ने बेहतर प्रदर्शन किया है। हालांकि अंतिम मैच के अंदर रियान पराग ने बेहतर बल्लेबाजी करते हुए टीम को काफी बेहतर तरीके से संभालने का कार्य किया था, लेकिन अंतिम मैच में यशस्वी जायसवाल, रिंकू सिंह और संजू सैमसन ने जिस प्रकार से खराब बल्लेबाजी करते हुए मुझे निराश किया है, वो बताता है कि भारतीय टीम के पास में किस तरीके से बेहतर प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी मौजूद हैं। ऐसे में अब हमारी पाकिस्तान की टीम को इस समय भारतीय टीम से काफी कुछ सीखने की बेहद जरूरत है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है भारतीय टीम को श्रीलंकाई टीम के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में किस खिलाड़ी के चलते जीत मिली है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, लगातार दो टी ट्वेंटी मुकाबले जीतने के बाद भारतीय टीम एक बार फिर अंतिम टी ट्वेंटी मैच खेलने के लिए श्रीलंका के सामने पल्लेकेले के मैदान पर उतरी। इस मुकाबले में श्रीलंका के कप्तान ने टॉस जीतकर पहले भारतीय टीम को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया और खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया। भारत की तरफ से इस मुकाबले में नई ओपनिंग जोड़ी मैदान पर उतरी। यशस्वी जायसवाल के साथ शुभमन गिल आए। वहीं श्रीलंका की तरफ से पहला ओवर लेकर आए डेब्यूटेंट खिलाड़ी चमिंदु विक्रम सिंह बेहद ही खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। भारतीय ओपनरों को खूब परेशान कर रहे थे। जायसवाल और गिल को इस ओवर में रन बनाना काफी मुश्किल हो रहा था। बड़ी मुश्किल से भारतीय टीम का स्कोर पहले ओवर में तीन रनों तक पहुंच गया। वहीं श्रीलंका की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आए महेश तीक्षणा, लेकिन इनका स्वागत यशस्वी जायसवाल ने अपने अंदाज में ओवर की तीसरी गेंद पर शानदार चौका लगाकर किया। जायसवाल इसके बाद भी रुकने का नाम नहीं लिए। पांचवी गेंद को भी चौके में तब्दील कर भारतीय टीम के स्कोर को रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ाया, लेकिन महेश तीक्षणा ने इस दो चौके का बदला लेते हुए ओवर की अंतिम गेंद पर जायसवाल को एल बी डब्ल्यू कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और अपनी टीम को पहली सफलता केवल ग्यारह रनों के स्कोर पर दिला दी। जायसवाल टीम के लिए दस रनों का योगदान देकर पवेलियन लौट गए, लेकिन गिल एक तरफ से मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए अब नए बल्लेबाज संजू सैमसन आ चुके थे। इन दोनों खिलाड़ियों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी। भारत का स्कोर दो ओवर में बड़ी मुश्किल से बारह रनों तक पहुंच पाया था। श्रीलंका की तरफ से एक बार फिर तीसरा ओवर लेकर आए चमिंदु विक्रम सिंह ने खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। अपने शिकंजे में भारतीय बल्लेबाजों को कसकर रखा हुआ था। टीम इंडिया को रन बनाना बहुत मुश्किल हो रहा था और चमिंदु विक्रम सिंह ने अपने ओवर की पांचवी गेंद पर संजू सैमसन को अपना शिकार बना लिया और इस मुकाबले में भी संजू बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए और भारतीय टीम को दूसरा झटका केवल बारह रनों के स्कोर पर लग गया। भारतीय टीम की पारी पूरे मुकाबले में लड़खड़ाती नजर आने लगी, मगर एक तरफ से शुभमन गिल मैदान पर टिके हुए थे। इनका साथ देने के लिए अब सबसे पसंदीदा खिलाड़ी रिंकू सिंह आ चुके थे। इन दोनों खिलाड़ियों के कंधों पर भारत की लड़खड़ाती हुई टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी। बड़ी मुश्किल से टीम इंडिया का स्कोर तीन ओवर में तेरह रनों तक दो विकेट पर पहुंच पाया था। श्रीलंका की तरफ से चौथा ओवर लेकर आए एक बार फिर महेश तीक्षण और आते ही इन्होंने अपने ओवर की पहली गेंद पर रिंकू सिंह को पथिराना के हाथों कैच पकड़वाकर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और टीम इंडिया की कमर तोड़ दी। चौदह रनों के स्कोर पर टीम के तीन बल्लेबाज पवेलियन जा चुके थे। रिंकू केवल एक रन का योगदान देकर पवेलियन की शोभा बढ़ाने चले गए। एक तरफ से शुभमन गिल मैदान पर टिके हुए थे, उनका साथ देने के लिए अब कप्तान सूर्यकुमार यादव आ चुके थे। पूरी जिम्मेदारी इन्हीं दोनों बल्लेबाजों पर टिकी हुई थी और आते ही सूर्यकुमार यादव ने तीक्षणा का स्वागत शानदार चौका लगाकर किया और टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया। और चार ओवर में टीम इंडिया का स्कोर केवल इक्कीस रनों तक पहुंच पाया। पांचवा ओवर श्रीलंका की तरफ से लेकर आए एक बार फिर चमिंदु विक्रम सिंह ने शानदार गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। भारतीय बल्लेबाजों को अपने शिकंजे में कसकर रखा हुआ था। टीम इंडिया को रन बनाना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन तभी गिल ने ओवर की पांचवी गेंद पर इनका स्वागत शानदार चौका लगाकर किया और टीम के स्कोर को रॉकेट की रफ्तार की तरह आगे बढ़ाया। पांच ओवर में भारतीय टीम का स्कोर बड़ी मुश्किल से अट्ठाईस रनों तक पहुंच पाया। टीम इंडिया मुश्किल घड़ी में नजर आ रही थी। शुरुआत में ही भारत की पारी लड़खड़ा चुकी थी, लेकिन सूर्यकुमार यादव और शुभमन गिल धीरे धीरे टीम को संभाल रहे थे। श्रीलंका की तरफ से पावर प्ले का अंतिम ओवर लेकर आए असीथा फर्नांडो, ये भी खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। भारतीय बल्लेबाजों को खूब परेशान कर रहे थे। सूर्यकुमार यादव को उनके खेल खेलने में काफी मुश्किल हो रही थी। तभी ओवर की चौथी गेंद पर फर्नांडो ने सूर्यकुमार यादव को अपना शिकार बना लिया और उन्हें पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। सूर्यकुमार यादव टीम के लिए केवल आठ रन बनाकर पवेलियन लौट गए और भारतीय टीम को तीस रनों के स्कोर पर चौथा झटका लग गया। गिल का साथ देने के लिए अब मैदान पर शिवम दुबे आ चुके थे। इन दोनों खिलाड़ियों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी और भारतीय टीम ने बड़ी मुश्किल से पावर प्ले के छह ओवर में चार विकेट खोकर तीस रन बना पाई। इसके बाद भारतीय बल्लेबाज टीम को संभालने की पूरी कोशिश कर रहे थे। वहीं श्रीलंका के भी गेंदबाजों ने जबरदस्त खेल दिखाया। जिस तरह से भारत का स्कोर आगे बढ़ रहा था वो देखकर तो यही लग रहा था कि श्रीलंका के सामने टीम इंडिया बड़ी आसानी से एक सौ पचास से एक सौ साठ रनों का लक्ष्य रख सकती है। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है सूर्यकुमार यादव और रोहित शर्मा में कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है भारत और श्रीलंका के बीच टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है, जिसके पहले मैच में तो भारतीय टीम तैंतालीस रन से जीत गई, तो वहीं दूसरे मैच में भारतीय टीम को सात विकेट से जीत मिल चुकी है। इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से यशस्वी जायसवाल ने सर्वाधिक तीस रन का योगदान दिया और सभी को अपने प्रदर्शन के जरिए प्रभावित कर दिया।
ऐसे में अब यशस्वी जायसवाल एक साल के अंदर सबसे ज्यादा और सबसे तेजी से एक हज़ार रन बनाने वाले बल्लेबाज बन चुके हैं। इस मामले में अब उन्होंने विराट कोहली, क्रिस गेल और रिकी पॉन्टिंग जैसे बल्लेबाजों को पीछे छोड़ दिया है, जिसको देखकर अब दुनिया भर के तमाम दिग्गजों ने दिल जीत लेने वाला बड़ा बयान जारी कर दिया है, जिसमें सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम की तरफ से यशस्वी जायसवाल ने काफी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है। आज के दिन एक बार फिर से यशस्वी जायसवाल ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए सभी को बता दिया है कि ये खिलाड़ी भारतीय टीम के लिए विश्व कप तीन के तरफ से खेलने वाला सबसे पहला खिलाड़ी है। इसके बाद ही किसी और खिलाड़ी को भारतीय टीम के अंदर शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं, लेकिन इस समय जिस प्रकार से अब यशस्वी जायसवाल की जबरदस्त बल्लेबाजी देखने को मिल रही है वो तो वास्तव में हैरान कर देने वाली है।